स्वागत है साथियों आप सभी का GM360 में। आज हम एक न्यूज पर चर्चा करने वाले हैं, जो न्यूज है आपका हाल फिलहाल में आप लोगों ने देखा होगा कि जितने भी एकल परिवार हैं, इन एकल परिवार की वजह से कैसे मानवों के ऊपर संकट पैदा होता जा रहा है, इस पर हम चर्चा करने वाले हैं। यह जो वीडियो रहेगा काफी शॉर्ट रहेगा और इस शॉर्ट वीडियो में हम लोग कुछ इंफॉर्मेशन जानेंगे जो कि आपके परीक्षा के लिहाज से और आपके दैनिक जीवन के लिहाज से काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले पहले आप लोगों को बता दूं कि हमारा प्रयास रहेगा कि प्रतिदिन आप लोगों को up to date news के अंतर्गत उन सभी चीजों से रूबरू करवाया जाए जो आपके जो है कि परीक्षा में मदद करें, साथ ही साथ आपके जीवन के लिए भी वह उपयोगी हों। मैं आप लोगों को बता दूं कि जब एकल परिवार की शुरुआत हुई, क्योंकि पहले होते थे आपके जो परिवार वो संयुक्त परिवार होते थे, धीरे-धीरे आप ये पाओगे कि धीरे-धीरे एकल परिवार की शुरुआत हुई और इस एकल परिवार के आने के बाद जो समस्या बना वह मैंने इसलिए यहाँ पर यह भी मैं लिख सकता था कि एकल परिवार से प्रकृति के ऊपर मंडराता संकट, परंतु ऐसा टाइटल न देने के पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वह यह है कि प्रकृति के ऊपर कभी संकट नहीं होता है, संकट उनके ऊपर आता है जो प्रकृति पर निवास करते हैं। कभी डायनासोर रहा करता था और जब संकट आया तो उसका विनाश हुआ, न कि प्रकृति का, क्योंकि प्रकृति के पास किसी भी तरीके का आपदा जैसा, विनाश जैसा कोई शब्द नहीं है। प्रकृति के पास यदि कोई शब्द है तो वह सिर्फ और सिर्फ शब्द क्या है, वह शब्द है आपका विकास जैसा, यानी कि एक आप यूं कह सकते हैं कि प्रकृति विनाश को नहीं, परंतु सिर्फ और सिर्फ प्रकृति जब भी कुछ करती है तो वह उसका एक दूसरा रूप होता है जो कि विकास का ही रूप होता है। अब बात यह है कि आप लोगों ने देखा होगा कि जब एकल परिवार, संयुक्त परिवार टूट करके जब एकल परिवार में खंडित हुए तो इनको रहने के लिए जगह चाहिए था। अब वे जगह आखिर मिले कहाँ से, तो उसके लिए आप ये पाओगे कि ये जो हमारा गोला है, यानी कि जो हमारा पृथ्वी है, यह तो बढ़ नहीं रहा है, यह तो अपनी उसी अवस्था में विद्यमान है जिस अवस्था में विद्यमान था। परंतु जब धीरे-धीरे मानव की आबादी बढ़ती गई, जो कि भारत आज के समय में दुनिया का सबसे बड़ा आबादी वाला देश है, तो इस आबादी को समेटने के लिए हमारे पास भूमि तो नहीं बढ़ी, जल तो नहीं बढ़ा, सब संसाधन क्या थे, संसाधन सीमित मात्रा में थे। हमने उन संसाधनों का दोहन करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग जैसी समस्याएं देखने को मिली और बहुत सारी आपदाएं जो कि आजकल के समय में आपको देखने को मिल रही हैं। अभी हाल फिलहाल बंगाल की खाड़ी में आपका जो है कि उत्पन्न होने वाला है एक साइक्लोन, जिस पर हम लोग चर्चा करेंगे, परीक्षा के लिहाज से वह काफी महत्वपूर्ण है।
अब बात आती है कि इस एकल परिवार की वजह से समस्या क्या आई प्रकृति के ऊपर, या यूं कहिए कि खुद मानव के ऊपर ही आखिर क्या समस्या आई। आइए इस पर हम लोग बात करते हैं। तो ध्यान देते चलिएगा, हम आप लोगों को बता दें कि बिजनेस स्टैंडर्ड में एक लेख आया और लेख में यह बताया गया कि भारतीय लोगों ने जो पांच साल है, पांच साल के न्यूनतम स्तर पर भारतीय लोग अपना जो सेविंग है वो कर पा रहे हैं, बिकॉज ये ज्यादातर जो पैसा इन्वेस्ट कर दे रहे हैं या तो म्यूचुअल फंड में या तो किसी एसेट को खरीदने के लिए। जब ये एसेट खरीद रहे हैं तो उसके लिए ये कर्ज भी ले रहे हैं, जो कि पूरा का पूरा ब्यौरा यहाँ पर दिया गया है कि ये बचत नहीं कर पा रहे हैं। 2022-23 में भारतीय परिवार की शुद्ध वित्तीय आय काफी कम होकर चौदह दशमलव एक छह लाख करोड़ रुपए रह गई है, जो कि हमारे घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी की मात्रा, जीडीपी से अगर हम इसकी तुलना करें तो मात्र पांच दशमलव तीन प्रतिशत है। अब बात ये आती है कि जब हम ये सारी की सारी चीजें कर रहे हैं कि ज्यादातर चीजें खरीद रहे हैं, तो अर्थशास्त्रियों का मानना है कि इस गिरावट का सबसे बड़ा कारण है हमारी लायबिलिटीज, क्योंकि हमने अपनी देनदारियों को बढ़ा दिया है। इन देनदारियों को पूरा करने के लिए हम बैंक से ऋण ले रहे हैं और परिवार जब बैंकों को, बैंक, जब परिवारों को बैंक ऋण दे रहा है तो इसमें आप देखेंगे कि अग्रिम जो राशि मिले चौवन प्रतिशत का इजाफा हुआ है ऋण लेने में। अब बात आती है कि 2022-23 में ग्यारह दशमलव आठ आठ लाख करोड़ की तुलना में और पिछले साल सात दशमलव छह नौ लाख करोड़ की तुलना में वृद्धि हुई है। अब एक चीज और आती है, ये तो सरकारी आंकड़े हैं, कुछ ऐसी भी संस्थाएं हैं जो गैर बैंकिंग संस्थाएं हैं वो भी तो ऋण देती हैं, जो एनबीएफसी वगैरह हैं, उनका भी आंकड़ा कुछ इसी के आसपास है। अब इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि आखिर ये उधार क्यों लिए गए, क्योंकि एसेट और स्टॉक जैसी परिसंपत्तियों में लोगों ने बड़ी मात्रा में निवेश किया। अब असल जो मुद्दा आता है वह मुद्दा ये आता है कि आखिर हम कर क्या रहे हैं। कुछ आंकड़ा आप लोगों को पीछे दिख रहा होगा कि दिल्ली में वाटर क्राइसिस है, दिल्ली में एयर जो है कि पॉल्यूटेड हो चुका है। इसके अलावा बेंगलुरु जैसे शहरों में जो कि आईटी हब कहे जाते हैं वहां पर वाटर क्राइसिस है। अगर इन सब की हम बात करें तो हम यह पाते हैं कि ऐसे जगहों पर जहां पर पीने के लिए पानी नहीं है, वहां पर जो फ्लैट की वैल्यू है, अगर मैं बताऊं आपको तो उन फ्लैट की वैल्यू दो करोड़ के करीब है। मतलब अगर आपको एक माचिस के डिबिया जैसा मकान चाहिए तो दिल्ली और बेंगलुरु जैसे शहर में चले जाइए और दो करोड़ में दो कमरा, एक किचन, और एक हॉल और एक छोटा सा लॉबी आपको दो करोड़ में मिल जाएगा। अब बात आती है कि जो हमारा युवा आज के समय में जाकर के यहाँ पर इन्वेस्ट कर रहा है, आने वाले पाँच और दस वर्षों में इसका क्या भविष्य होगा, यह सोचने वाली बात है। क्योंकि समस्या यह है कि माचिस के डिबिया जैसे जिसकी कीमत आज दो करोड़ है, वह सिर्फ और सिर्फ डिमांड और सप्लाई के बेसिस पर काम कर रहा है। और इसकी वजह से ऐसा हुआ क्यों? क्योंकि एकल संयुक्त परिवार में लोग एक साथ रहते थे तो छोटे से कमरे में भी काम बन जाता था। अब लोगों ने क्या किया कि भाई दो, हम दो हमारे दो, अब सबको चाहिए पर्सनल स्पेस, और इस पर्सनल स्पेस के लिए क्या देना पड़ेगा भाई? कमरा लेना पड़ेगा, मकान बनवाना पड़ेगा। आप यह पाओगे कि इस कारणों की वजह से बेंगलुरु, जो कि आईटी हब कहा जाता है, वाटर क्राइसिस किसी से छुपा नहीं है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं आपके प्यारे शहर दिल्ली की, अगर दिल्ली की बात करें तो यहाँ पर ऐसे ऐसे इलाके हैं जहां पर दो तीन दिन में एक बार पानी पहुंच पा रहा है। इसके अलावा अब अगर मैं बात करूं जो आपका साउदर्न दिल्ली है, अभी ये मई 2022 यानी कि आज से दो तीन दिन पहले की न्यूज है, दिखाया गया कि साउथ जो दिल्ली है वह कैसे वाटर क्राइसिस का सामना कर रही है, क्योंकि चारों तरफ कंक्रीट बिछा दिया गया है। तो साथियों, मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से यह जानकारी देना चाहता हूं कि यदि ऐसी ही क्राइसिस पनपती रही तो आखिर आगे क्या भविष्य रहेगा हमारे मानव समाज का। तो इस मानव समाज को बनाने के लिए हमारे पास सबसे बेहतरीन जो ऑप्शन है वह यह है कि हम कम से कम क्या करें, जो आप देख रहे हैं कि एक छोटी सी बिल्डिंग में एक दो तीन चार पाँच छः सात दस बीस पचास एसी लगी हुई हैं, जो आपको अंदर तो ठंडा कर देता है परंतु यह जो बाहर गर्मी फेंकता है, इसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है। और ऐसे शहरों में रहने की वजह से धीरे-धीरे लोग स्ट्रेस का भी शिकार हो रहे हैं। आने वाले शहर समय में इनकी कोई प्रासंगिकता नहीं रह जाएगी। जो दो करोड़ लगा करके आप एक फ्लैट लेते हैं, यदि मात्र पचास लाख रुपए अपने गांव में खर्च कर देंगे तो एक अच्छी जमीन पर 2000 स्क्वायर फीट या 2500 स्क्वायर फीट में एक बढ़िया सा अपना मकान बनवाएंगे, एक गाड़ी भी चाहे तो आप ले सकते हैं। वहां पर आप ऑर्गेनिक फार्मिंग कर सकते हैं। कुछ लोगों का ये सवाल होगा कि जो गांव की जमीन है वो भी तो धीरे-धीरे कंक्रीट में बदलती जाएगी। जी हाँ, आपका कहना बिल्कुल सही है, परंतु यहाँ पर हम एक उपाय के तौर पे देख रहे हैं कि जो हमारी बढ़ी हुई आबादी है उसको हम कैसे बेहतर दिशा में ले जा सकते हैं। अगर हमने कंक्रीट से इसको ढक दिया है तो आजकल टेक्नोलॉजी काफी बदल गई है। दो करोड़ दिल्ली बेंगलुरु जैसे शहर में खर्च करने से बेहतर है कि हम अपने गांव में उन तकनीकियों का प्रयोग करके अपने वाटर लेवल को भी सुधार सकते हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग को भी बढ़ावा दे सकते हैं और अपनी मिट्टी से यदि हम जुड़े रहे तो आने वाले समय में यहाँ पर अगर हम रोजगार के ऑप्शन देंगे तो हमारा युवा शहर भी नहीं जाएगा, और जब युवा शहर नहीं जाएगा तो शहर में भी दबाव कम पड़ेगा और हमारे गांवों का भी दबाव कम हो पाएगा, यानी कि एक बैलेंस बना रहेगा। तो इस बैलेंस को बनाने के लिए जरूरी है कि हम इन चीजों की तरफ ध्यान दें, अन्यथा वो दिन दूर नहीं जब इन दो-दो करोड़ की बिल्डिंगों का कोई अस्तित्व नहीं रह जाएगा। तो आपने देखा कि किस तरीके से लोगों ने अपनी सेविंग्स को कम कर दिया है और उसके पीछे क्या कुछ कारण है, और सारे के सारे मैंने डाटा के आधार पर आप लोगों को चीजें दिखाई। हाँ, एक चीज है कि जब संयुक्त परिवार से एकल परिवार बने तो इनका प्रभाव हमारे पर्यावरण पर देखने को मिल रहा है। और यही हमारा मुद्दा था आज का, जो कि हमने आप लोगों को बताया। एक चीज मैं आप लोगों को अंत में और बताता चलूं कि हमारे यहाँ Grand Master360 की टीम के द्वारा बहुत ही कम प्राइसेस में, आप कह सकते हैं कि लोवेस्ट प्राइसेस में डायरेक्टर बैच स्टार्ट किया गया है, जिसकी शुरुआत बहुत ही जल्द होने वाली है। अगर फी की मैं बात करूं तो जो फी है वह मात्र पंचानवे सौ रुपए। कितना है? पंचानवे सौ रुपए। एक बार में नहीं देना है आपको, पहली बार में वन थाउजेंड रुपीज पे करने हैं और इसके बाद आप पर मंथ अट्ठारह महीने का यह पूरा कोर्स है और पर मंथ आपको पांच सौ रुपए मात्र देने हैं, जिसमें विकास चौबे, एम के मोहित सर, संजीव मालिया, निर्देश भारद्वाज, एस के झा और सुगंधा राघवा जिससे टॉप एजुकेटर्स जो कि अलग-अलग संस्थाओं के डायरेक्टर हैं, ये आपको गाइड करेंगे। और इसी तरीके से हमारा SSC selection sure selection batch भी लॉन्च किया गया है, जिससे आप जुड़ सकते हैं, जिसकी फी बहुत ही कम है। आप पर मंथ जो है कि ज्वाइनिंग फी मात्र सौ रुपए है, दस महीने का कोर्स है, तो ये मात्र चार पाँच हजार रुपए का ही कोर्स है और ये भी काफी, अ, जो है कि अफोर्डेबल कोर्स है, जिसमें आप लोगों को टॉप एजुकेटर्स पढ़ाएंगे, UPSC सीएससी की तैयारी कराएंगे। अट्ठारह महीने का पूरा का पूरा कोर्स रहेगा स्ट्रक्चर, आप लोगों को नोट्स और प्रॉपर गाइडेंस भी प्रोवाइड कराया जाएगा। तो GM360 की टीम से जुड़ना मत भूलिए और ऐसे ही up to date news के लिए हमारे चैनल को कर लीजिए subscribe. Thank you so much, bye bye, take care, God bless you all.